Hello friends, welcome to the coaching class of RPCC Rocks. उम्मीद है आपने अभी तक के सारे वीडियोस Lecture Aptitude के बहुत अच्छों से देखे होंगे। Shortcut and smart tricks of calculations of number system. हमने एप्टीट्यूड का पहला यूनिट शुरू किया नंबर सिस्टम, और बहुत ज़बरदस्त लेवल के प्रॉब्लम हर वीडियो लेक्चर में हम कवर कर रहे हैं। अभी आप देख रहे हैं आपके सामने एक प्रॉब्लम है, ये नंबर सिस्टम का है, ठीक है। आपको एक नंबर दिया हुआ है four to the power sixty one plus four to the power sixty two plus four to the power sixty three plus four to the power sixty four plus four to the power sixty five. ये काय से डिविजिबल होगा ऐसा वो पूछ रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड, ऐसे ज़बरदस्त क्वेश्चन आपको कहीं भी कोई भी वीडियो लेक्चर में नहीं मिलेंगे। ये हम बहुत मेहनत कर करके आपके लिए गणित निकाल रहे हैं और ऐसे गणित को प्रैक्टिस करने से ही लेवल तैयार होती है। जब तक आप ऐसे प्रकार की चैलेंजिंग गणित नहीं करेंगे फ्रेंड तो मज़ा नहीं है। इजी लेवल के भी गणित कर सकते, लोग इजी इजी गणित पढ़ाते, नंबर सिस्टम पे ख़त्म कर देते, लेकिन मेन मज़ा आता है ये चैलेंजिंग प्रॉब्लम सीखने से, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त, लोग दो चार गणित सॉल्व करते हैं, सोचते हो गया नंबर सिस्टम। नहीं फ्रेंड, एप्टीट्यूड में सबसे बड़ी चीज़ है प्रैक्टिस। जब तक आप एक एक टॉपिक के ऊपर 200-200 प्रॉब्लम प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक कोई आप ऐसे कॉन्फिडेंस से नहीं बोल सकते। अब बहुत लोग बोलते हैं नंबर सिस्टम आता, दे दो उनको ये क्वेश्चन उठा के जो आपके सामने अभी स्क्रीन पे है, और देखिए कितने लोगों को ये सॉल्व करते जमेगा। आप खुद थर्टीन फोर्टीन वीडियो लेक्चर से देख रहे हो, आप भी मुश्किल से ये गणित रन कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं गणित को, क्या कह रहा है ये गणित। तो four to the power sixty one है plus four to the power sixty two है plus four to the power sixty three है plus four to the power sixty four है plus four to the power sixty five. तो ये नंबर इनमें से कौन से नंबर में से डिविजिबल होगा? तो कोई लोग टोला मारेंगे, ए फिर बी फिर सी, कोई ना कोई लग जाएगा टोला। मतलब जो इंसान ऑप्शन देख के आंसर मार्क कर रहा, मतलब वो एफटी सीखा ही नहीं, ठीक है। कोई कोई प्रॉब्लम में ऑप्शंस के थ्रू जाना पड़ता, लेकिन नाइन्टी परसेंट ऑप्शंस के थ्रू नहीं जाना पड़ता, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे तो इन सब में एक चीज कॉमन है, वो है four six to the power sixty one, ठीक है। अगर आप देखेंगे थोड़ा सा और अगर डिटेल बताऊं तो ये four to the power sixty one into four, लो आप इंडाइसेस, मल्टीप्लीकेशन में फोर फोर टर्म से में पावर का addition sixty one plus one sixty two, four to the power sixty one ये four square sixty one plus two sixty three, four to the power sixty one plus four cube, ऐसा आप लिख सकते हैं। फिर four to the power sixty one, फिर फोर टू the power four. तो four to the power sixty one सब में कॉमन है। अब यहां से पूरा four to the power sixty one common निकल गया तो मल्टीप्लाई में कुछ नहीं बचा, तो मल्टीप्लाई में कुछ नहीं बचा तो वन। फिर ये इसमें से four to the power sixty one common निकला तो एक फोर बच गया।
देख सकते हैं आप। Four to the power sixty one common निकाला तो four to the power one बच गया। इधर से four to the power sixty one common निकाला तो फोर स्क्वायर बच गया, फिर फोर क्यूब बच गया, आखिरी में टर्म है four to the power four. सही है, देख सकते हैं four to the power sixty one into one, one into Honey Singh, Honey Singh. फिर मल्टीप्लीकेशन में ये लो ऑफ इंडाइसेस का फार्मूला बताया था, मल्टीप्लीकेशन में ये ये टर्म सेम है, अंडर we call ए ए तो पावर का एडिशन होता, तो सिक्सटी वन प्लस वन तो sixty two, sixty one plus two sixty three, sixty one plus three sixty four, sixty one plus four sixty five, ये कॉमन निकाल लिया। अब आप इसका एडिशन कर लीजिए तो वन प्लस फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन सबको आता, फोर का cube four into four into four तीन टाइम, तो four into four sixteen, sixteen into four sixty four. फिर ये four to the power four कैसे निकालेंगे तो four into four into four चार बार, सोलह इंटू सोलह दो सौ छप्पन, सोलह का स्क्वायर सबको याद है। अब आप इसका एडिशन कर लीजिए, वन प्लस फोर फाइव से सोलह प्लस पाँच इक्कीस, चौसठ में इक्कीस ऐड कीजिए तो चौसठ प्लस एक पैंसठ और बीस पंचासी, और दो सौ छप्पन में पंचासी ऐड कीजिए तो छः प्लस पाँच ग्यारह, छः और आठ चौदह, थ्री फोर्टी वन, ठीक है। दो सौ पचपन और पाँच डाल दीजिए तो दो सौ साठ हो जाएगा, दो सौ साठ और अस्सी तीन सौ चालीस और एक बढ़ा दीजिए तीन सौ इकतालीस हो जाएगा। तो ये नंबर को सिंप्लीफाई करके ये लाया। अब आप चेक कीजिए थ्री फोर्टी वन थ्री से डिवाइड होता है क्या, तो मैंने आपको थ्री की डिविजिबिलिटी टेस्ट बताई है। जैसे ये वन ट्वेंटी फोर ये थ्री से डिविजिबल है क्या, four plus two six, six plus one seven नहीं है। फिर वन टू फोर टू ये थ्री से डिविजिबल है क्या, how sum of digit one plus two three, three plus four seven plus two nine, nine is divisible by three, yes. तो ये नंबर थ्री फोर्टी वन थ्री से डिविजिबल है क्या, तो three plus four seven, seven plus one eight, eight is not divisible by three, मतलब ऑप्शन ए आंसर नहीं हो सकता। फिर जो भी नंबर फाइव से डिविजिबल होता वो लास्ट में जीरो आता, नहीं तो पांच आता, मतलब ये नंबर पांच से डिविजिबल होगा क्या, नहीं। कौन से नंबर पांच से डिविजिबल होते हैं, जो एंड पांच से होते हैं या एंड जीरो से होते हैं, वही नंबर पांच से डिविजिबल होते हैं। जो नंबर फाइव से एंड होगा या जीरो से एंड होगा वही फाइव से डिविजिबल होगा। फिर इलेवन से होगा क्या, नहीं। इलेवन से होगा क्या, देख लो, नहीं नहीं बोलो, देखो इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, तो इधर बचा वन और ये वन, तो इलेवन वन जा thirty one, thirty one into ten तीन सौ दस, तीन सौ दस और इकतीस तीन सौ इकतालीस, यस ये इलेवन से डिविजिबल होता है, तो ऑप्शन इज सी। सेवनटीन से नहीं, सत्रह इंटू बीस होता है तीन सौ चालीस, तो एक तीन सौ इकतालीस नहीं आएगा। तो ये थ्री फोर्टी वन जो है ये इलेवन से डिविजिबल होगा, इलेवन से कितने बार में, थर्टी वन टाइम्स में, मतलब ये नंबर जो है ये आपका इलेवन से डिविजिबल होगा। आया समझ में? तो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। उसी प्रकार का और एक गणित है, Three to the power seventeen, three to the power eighteen, three to the power nineteen, three to the power twenty, three to the power twenty one, ये काय से डिविजिबल होगा? तो फिर से वैसे ही सॉल्व करेंगे। Three to the power eighteen को लिखेंगे three to the power seventeen, three to the power one, three to the power seventeen, three square, three to the power seventeen, three cube, three to the power seventeen, three to the power four. तो three to the power seventeen को कॉमन निकाला तो मल्टीप्लाई में कुछ नहीं है तो वन, फिर three to the power one, फिर थ्री स्क्वायर, फिर थ्री क्यूब, फिर three to the power four, फिर one plus three four, four plus nine thirteen, thirteen plus सत्तावीस चालीस, चालीस और three to the power four इक्यासी, तो एक सौ इक्कीस आ जाएगा। ठीक है, one plus three four, three का स्क्वायर नाइन, नाइन प्लस चार तेरह, सत्तावीस प्लस तेरह चालीस, चालीस और ये इक्यासी। अब आप देखिए ये नंबर कैसे डिविजिबल होगा। तो हमने जैसे लास्ट इसमें किया थ्री फोर्टी वन को चेक किया, तो इसको वन ट्वेंटी वन को चेक किया, तो वन ट्वेंटी वन थर्टीन से डिविजिबल होता है कि नहीं? अब ये आपको आना चाहिए। वन ट्वेंटी वन थर्टीन से डिविजिबल नहीं होता, थर्टीन के टेबल में वन ट्वेंटी वन आता ही नहीं है, क्योंकि थर्टीन टेन जा एक सौ तीस और नौ जा एक सौ सत्रह, तो एक सौ इक्कीस नहीं आता। थर्टी थ्री से डिविजिबल है क्या? तो वो नंबर थर्टी थ्री से डिविजिबल होता है जो इलेवन और थ्री से बनता है। थर्टी थ्री कैसे बनता है? इलेवन इंटू थ्री, तो ये नंबर थ्री से डिविजिबल नहीं है। One plus two three, three plus one four, तो ये थ्री से डिविजिबल नहीं, इलेवन से है लेकिन थ्री से नहीं है। थर्टी सेवन से भी नहीं, नाइनटीन से भी नहीं। फिर कैसे करेंगे? तो आपको इसको थर्टी थ्री से डिविजिबल करना पड़ेगा। थर्टी थ्री बोले तो क्या होगा फ्रेंड? थ्री इंटू इलेवन, तो इलेवन इलेवन जा, और ये थ्री एक कट जाएगा, सत्रह में से एक कट गया तो सोलह, तो थ्री टू दी पावर सोलह इंटू इलेवन, तो ये थर्टी थ्री से डिविजिबल हो। देखिए फ्रेंड, मैंने क्या किया लास्ट प्रॉब्लम में, ये थ्री फोर्टी वन को डिवाइड करके चेक किया, लेकिन इसमें इस प्रॉब्लम में वन ट्वेंटी वन थर्टीन से भी नहीं होता है, थर्टी थ्री से भी नहीं, तो अपने को ये पूरे नंबर का डिविजिबल पूछा है। तो पहले हमने क्या किया, थ्री फोर्टी वन को करके देखा, तो थ्री फोर्टी वन हो गया डिवाइड, हो गया डिवाइड इलेवन से, तो इलेवन आंसर आ गया। अगर नहीं होता था तो फिर हम इसके पास जाते थे, समझ रहे बात को। अब इस प्रॉब्लम में क्या हो रहा है कि ये वन ट्वेंटी वन ये चारों से डिविजिबल नहीं है, लेकिन हमको ये पूरे नंबर को डिवाइड करना है, तो जो बच रहा था थ्री, वो थ्री इसमें कट जाएगा। इलेवन से डिविजिबल वन ट्वेंटी वन हो गया, लेकिन थ्री बच रहा था ना, तो थ्री इससे डिविजिबल होगा। तो कैसा होता, आप लोग एग्जाम में चेक करेंगे वन ट्वेंटी वन तो डिविजिबल किससे भी नहीं हो रहा, मतलब सर ने गलत ट्रिक सिखाई, नहीं ट्रिक सही सिखाई, आपने गलत लगाई।
हमको ये पूरे नंबर को चेक करना है। तो पहले हमने शॉर्टकट में देखा कि 341 से कौन सा है, तो वो मिल गया, तो वो ये 11 से पूरा 341 कट गया, तो फिर इसके तरफ देखने की जरूरत नहीं थी। लेकिन अब ये 121 नहीं कट रहा, 11 से 11 11 कट गया लेकिन 3 बच गया, तो 3 को काटने के लिए फिर ये नंबर लगेगा। तो कहने का मतलब ये पूरा नंबर 33 से डिविजिबल है। 11 121 में कटेगा और 3 इसमें कट जाएगा, ठीक है। तो ये भी बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। उसके बाद ये क्वेश्चन है find the unit digit value आप, तो ये भी बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है। आप बोलेंगे सर हमने यूनिट डिजिट की इतनी प्रैक्टिस की है, आप कोई भी गणित दे दो हम नींद में सॉल्व करेंगे। तो मैं आपको ये गणित देता हूं, बगैर वीडियो को देखे वीडियो को पॉज रखिए और ये गणित को आप सेल्फ ट्राई कीजिए। अगर ये गणित आपने सेल्फ सॉल्व कर लिया खुद के दम पे तो मेरे तरफ से आपको चॉकलेट गिफ्ट। सीरियसली, ये गणित जिसको खुद के दम पे आ गया मतलब वो एफटी में जीत गया। ये गणित जिसने सॉल्व कर लिया मतलब उसको बहुत बड़ी अचीवमेंट मिलेंगी लाइफ में खुद के दम पे, क्योंकि ये गणित को सॉल्व करने का अप्रोच जो है वो हम लगा नहीं पाते, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, twelve to the power fifty five, three to the power eleven, eight to the power forty eight, sixteen to the power eighteen, ठीक है। तो हम लोगों को पता है ये 12 कंपोजिट नंबर है। ये 12 किससे बनता है, थ्री इंटू फोर से बनता है, बराबर। ये three to the power eleven, eight बोले तो होता है टू क्यूब, टू का क्यूब एट होता है, और two to the power four जो होता है वो सिक्सटीन होता है। ये है इसकी फर्स्ट स्टेप। ये जिसको जम गया मतलब उसको ये गणित आ गया। तो 12 को आप लिख सकते हैं three to the power four, eight को आप लिख सकते हैं टू क्यूब और सिक्सटीन को आप लिख सकते हैं two to the power four. उसके बाद आपको बचपन में भाई ने फार्मूला सिखाऊँगा ए बी का square, A square B square, या मैं अपने M one M two M three के बैच में बात बताता हूँ। तो थ्री टू दी पावर पचपन, ये फोर टू दी पावर पचपन और ये थ्री टू दी पावर इलेवन, ये थ्री इंटू फोर्टी एट, लो आप indices A to the power M to the power N, M into N M N, तो फोर्टी एट इंटू थ्री, ठीक है। तो पचास इंटू तीन डेढ़ सौ, डेढ़ सौ में छह माइनस कर दो तो एक सौ चौवालीस हो जाएगा। फिर फोर इंटू एटीन, एटीन का डबल छत्तीस, छत्तीस का डबल बहत्तर। फिर लो आप इंडाइसेस आपको पता होगा A to the power M, A to the power N, तो ये नीचे की टर्म जब भी ऊपर जाती तो पावर का साइन अपोजिट, मल्टीप्लीकेशन में ए ए टर्म सेम है, पावर का एडिशन, तो एम माइनस एन, मतलब ये एम में से एन घट जाता है। तो पचपन में से ग्यारह घटा दो, ये पचपन है और ये ग्यारह है, पचपन में ग्यारह घटा दिया, पचपन में ग्यारह माइनस किया तो चौरे चालीस, पचपन में दस गए पैंतालीस, एक गया चौवालीस, into four to the power fifty five. फिर ये एक सौ चौवालीस में से बहत्तर गया तो बहत्तर बच गया।
अब आप इसको पावर साइकिल लगाइए। पावर साइकिल आपको पता है टू थ्री सेवन एट, इन सबकी पावर साइकिल कितनी है? चार, ठीक है। तो इसको चार से डिवाइड कीजिए तो फोर इलेवन जा, कंप्लीट डिविजिबल होता है। तो आपको मालूम है थ्री की पावर साइकिल बताने की जरूरत नहीं है, three to the power one three, three square nine, three cube सत्तावीस, seven, three to the power four eighty one. तो जो कंप्लीटली डिविजिबल होता है वो वन आता है, फिर ये वन आ जाएगा। फिर आपको पता है फोर का, फोर की पावर साइकिल टू है, four to the power odd, odd power है तो फोर आता, इवन है तो सिक्स आता, ये ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। तो four to the power odd is four. फिर टू की भी पावर साइकिल चार है, ये बहत्तर चार से डिविजिबल है, यस कंप्लीटली डिविजिबल है, तो ये छह आएगा। तो one into four, four plus six, तो इसका यूनिट डिजिट आएगा जीरो, टेन मतलब जीरो। तो ये बहुत ही जबरदस्त गणित था फ्रेंड, जिन लोगों को ये गणित खुद के दम पे आ गया, बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तो ऐसे मेरे को जब भी जबरदस्त प्रॉब्लम मिलते हैं जहां पे मैं खुद सोचने पे मजबूर होता हूं, तो मैं समझता हूं कि वो गणित आपके लिए भी चैलेंजिंग होगा। तो मजेदार गणित था फ्रेंड, हमने थोड़ा सा डिटेल सॉल्व किया समझने के इससे, वैसे डायरेक्ट भी कर सकते थे लेकिन समझने के दृष्टिकोण से हमने ज़्यादा थोड़ा सा डिटेल किया, ठीक है, कोई बात नहीं। तो ये भी बहुत इंटरेस्टिंग गणित था। अब हर वीडियो लेक्चर में हम नए कंसेप्ट लेके आते हैं, तो आज के वीडियो लेक्चर में कंसेप्ट है sum of n natural number. Friends, बहुत लोगों को नेचुरल नंबर नहीं समझते। नेचुरल नंबर वो रहता जो वन से शुरू होता, होल नंबर जीरो से शुरू होता है। नेचुरल नंबर जो होता है ना फ्रेंड, वो वन से शुरू होता है। तो one two three four five six ऐसे एन नेचुरल नंबर का अगर सम कैलकुलेट करना है तो फार्मूला है n into n plus one by two, ठीक है, n into n plus one by two, where n is the last number. For example आपको सम होना one plus two plus three plus four plus five की, तो एन की वैल्यू फाइव रहेंगी, लास्ट नंबर फाइव है, तो फाइव फाइव प्लस वन हो जाएगा six divide by two, two one जा थ्री जा, तो इनकी सम फिफ्टीन आएंगी। चेक कर सकते, one plus two three, three plus three six, six plus four ten, ten plus five fifteen. अब आप बोलेंगे सर ये हम बचपन में सीखे हैं, ये क्यों पढ़ा रहे हैं? मेरा काम है, ये नंबर सिस्टम में टॉपिक है, इसके ऊपर हर बार क्वेश्चन आता है, तो मेरा काम है आपको बताना। नहीं तो आप बोलेंगे सर आपने नंबर सिस्टम में वो वाली चीज तो पढ़ा ही नहीं। ये एग्जाम्पल है आपके सामने, इसको आपको रन करना है। One plus two plus three plus four plus five, तो ये नेचुरल नंबर है क्योंकि वन से शुरू हो रहा, और एन की वैल्यू कौन सी रहेंगी जो लास्ट है, तो एन की वैल्यू थर्टी है। तो फार्मूला है n into n plus one by two, n की value thirty, thirty plus one thirty one divide by two, two one जा ये फिफ्टीन जा, तो फिफ्टीन इंटू थर्टी वन, तो पंद्रह इंटू दस डेढ़ सौ, पंद्रह इंटू बीस तीन सौ, पैंतालीस साढ़े चार सौ, साढ़े चार सौ और पंद्रह चार सौ पैंसठ इसका आंसर आएगा।
ठीक है, आई बात समझ में? यस। अब दूसरा formula, sum of square of first n natural number, मतलब one square plus two square plus natural number है मतलब वन से शुरू होगा, ये बात रट डालो, नेचुरल नंबर की शुरुआत वन से होती है। तो sum of square of first n natural number, तो one square plus two square plus three square plus four square plus five square ऐसे एन एन स्क्वायर। तो इसका फार्मूला है n into n plus one into two n plus one divide by six. देखिए एन एन प्लस वन पहले भी था, एक टर्म और बढ़ गई टू एन प्लस वन, तो ये टू फैक्टोरियल रहता, टू इंटू वन टू, दो टर्म है। ये थ्री फैक्टोरियल रहता, थ्री फैक्टोरियल मतलब three into two into one six. तो ये फार्मूला आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। इससे रिलेटेड भी एक क्वेश्चन है, one square plus two square plus three square, तो जो आखिरी वाली टर्म रहती वो एन रहती, तो एन की वैल्यू हो गई ट्वेल्व। तो इसका फार्मूला है n into n plus one into two n plus one three factorial मतलब three into two into one six. तो एन की वैल्यू ट्वेल्व रखो, ट्वेल्व प्लस वन बच्चे को भी आता thirteen, two into twelve, N की वैल्यू ट्वेल्व है तो टू इंटू ट्वेल्व मतलब टू इंटू बारह चौबीस प्लस एक पंचवीस, फिर ये सिक्स, सिक्स वन जा ये टू जा, इसका कैलकुलेशन कर लीजिए आपको आंसर आ जाएगा, ठीक है। पच्चीस इंटू दो पचास, पचास इंटू तेरह कोई भी कर सकता, पचास इंटू दस पाँच सौ और डेढ़ सौ दो जोड़ दो तो साढ़े छह सौ आ जाएगा। तो आप कर सकेंगे इनका सम साढ़े छह सौ ही आएगा। फिर हमने पहला पॉइंट देखा sum of n natural numbers, फिर sum of square of first n natural number, अब sum of cube of first n natural number, one cube plus two cube plus three cube. तो इसका फार्मूला यही है sum of n natural number, इसका बस स्क्वायर कर दो। इसका फार्मूला है n into n plus one by two का स्क्वायर, ठीक है, n into n plus one. और आपको शक है तो आप छोटे लेवल पे लेके प्रॉब्लम, ये फार्मूला सही है कि नहीं आपको शक हो रहा होगा, तो आप क्या करो one square plus two square plus three square plus four square कर लो। तो one plus two square four, three square nine, four square सोलह, सोलह प्लस नौ पच्चीस प्लस चार उनतीस प्लस एक तीस। एन की वैल्यू लास्ट फोर है तो इसमें डाल के चेक करो, four, four plus one five, two into four eight, eight plus one nine divide by six, three two जा थ्री थ्री जा टू वन जा ये टू जा, five into two ten, ten into three thirty, वही आंसर आता। तो आप ऐसे छोटे लेवल के एग्जाम्पल लेके फार्मूले को वेरीफाई कर सकते कि ये फार्मूला सही है कि नहीं। अब है तीसरा formula sum of cube of first n natural number. तो इसको अलग से याद करने की जरूरत नहीं, आपको sum of n natural number याद है, n into n plus one by two, इसका पूरे का होल स्क्वायर कर दो बस।
अब आप बोलेंगे सर ये फार्मूला सही है क्या, n into n plus one by two का अपॉन टू का होल स्क्वायर? हाँ, चेक कर सकते। One cube plus two cube plus three cube plus four cube plus five cube, तो एन की वैल्यू फाइव हो गई। वन का क्यूब सबको पता है वन, टू का क्यूब एट, थ्री का क्यूब सत्तावीस, फोर का क्यूब चौसठ, फाइव का क्यूब एक सौ पच्चीस। इसको ऐड करो तो ये सब दो सौ पच्चीस आने वाले। करके देखो, एक सौ पच्चीस प्लस चौवालीस प्लस सत्तावीस प्लस आठ प्लस नौ, तो नौ और सत्ताईस छत्तीस, ये छह पचास और तीस अस्सी, इसको ऐड करेंगे तो दो सौ पच्चीस आता। ठीक है, और आप ये फार्मूले से चेक करो, five five plus one six, तो टू वन जा थ्री जा, फिफ्टीन का स्क्वायर, फिफ्टीन का स्क्वायर दो सौ पच्चीस। तो आप एडिशन करके देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से ये कैलकुलेशंस किए जाते हैं। तो वन का स्क्वायर, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब, फोर का क्यूब, ये सिक्सटी फोर, और ये तो सिक्सटी फोर प्लस छत्तीस, ये सौ, सौ प्लस एक सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस। फार्मूले से भी चेक किया तो दो सौ पच्चीस आया। इससे रिलेटेड भी एक एग्जाम्पल है अपने पास, one cube plus two cube, तो ये आखिरी वाली जो वैल्यू रहती वो एन रहती, तो एन की वैल्यू हो गई नौ। तो फार्मूला है n into n plus one by two का होल स्क्वायर, तो एन की वैल्यू नौ, नौ प्लस एक दस अपॉन टू, टू वन जा ये फाइव जा, तो nine into five forty five, forty five का स्क्वायर मैंने पहले वीडियो लेक्चर में सिखाया था। फाइव का स्क्वायर पच्चीस, ये फोर नंबर में एक नंबर बढ़ाओ तो चार में एक नंबर बढ़ा दिया तो पांच, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, तो इसका आंसर आएगा twenty twenty five. Forty five का स्क्वायर सिखाया था, फाइव का स्क्वायर पच्चीस, चार से एक बड़ा नंबर लो पांच, तो चार इंटू पांच बीस, बीस पच्चीस। पचपन का स्क्वायर करना है तो फाइव का स्क्वायर पच्चीस, पांच से एक बड़ा नंबर छह, five into six thirty, thirty पच्चीस। ठीक है, तो तीन फॉर्मूले हो गए, sum of n natural number, sum of square of natural number, sum of cube of natural number, ये तीन हो गए। अब चौथा है sum of first n odd natural number. Natural number है तो दोस्तों शुरुआत कहां से होंगी, वन से। ऑड नंबर आपको पता है one three five seven nine ऐसे, तो उसका फार्मूला है n square. Sir n square सही है क्या? देखो वन प्लस थ्री, छोटे लेवल का एग्जाम्पल लेके आप चेक कर सकते। तो अभी इसमें कितनी टर्म्स है, पांच, तो एन की वैल्यू हो गई पांच, पांच का स्क्वायर पच्चीस। ठीक है, अब इसमें एन लास्ट टर्म नहीं है, आप बोलेंगे सर ये एन नाइन रहेगा क्या? नहीं, एन बोले तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स, एक दो तीन चार पांच, तो इसमें एन की वैल्यू पांच रहेंगी, तो पांच का स्क्वायर पच्चीस। सही है क्या sir? One plus three four, four plus five nine, nine plus seven sixteen, sixteen plus nine पच्चीस। देखिए फ्रेंड, अभी जो तीन फार्मूले बताए, एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा, ध्यान से सुनिए, इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं। Sum of n natural number, sum of square of n natural number, sum of cube of n natural number. जो एन रहेगा वो लास्ट वैल्यू रहेंगी।
<coughs> अब यहाँ पे एन जो है वो लास्ट वैल्यू नहीं है। एन बोले तो क्या होता है, एन बोले तो क्या होता है, total number of terms. N बोले तो जैसे यहाँ पे total number of terms five है, तो अब आप बोलेंगे sir total number of terms कैसे निकालेंगे, तो उसका फार्मूला है x plus one by two, x plus one by two, x बोले तो ये लास्ट वैल्यू रहेंगी, तो nine plus one ten, ten by two five, तो इसमें पाँच वैल्यू है, तो फाइव का स्क्वायर पच्चीस। तो इसमें लास्ट वैल्यू निकालने का फार्मूला है x is last digit, last plus one by two, तो ये एन निकलेगा। तो sum of first n odd natural number का फार्मूला है एन स्क्वायर। अपन एग्जाम्पल से समझेंगे, आपको अच्छे से समझेगा। One plus three plus five plus seven, तो आपको पता है ये क्या है, odd number, one three five seven nine eleven, ये ऑड नंबर। तो सम ऑफ ऑड नंबर का फार्मूला है एन स्क्वायर। तो आप ऐसा नहीं बोलेंगे सर एन बोले तो लास्ट डिजिट रहता फोर्टी नाइन का स्क्वायर, नहीं दोस्तों, एन लास्ट डिजिट किसमें रहता, इसमें sum of n natural number में, sum of square of natural number में, यहाँ पे एन थर्टी था, यहाँ पे एन ट्वेल्व था, sum of cube of n natural number या एन नौ था, इसमें था। लेकिन सम ऑफ ऑड नंबर में और सम ऑफ इवन नंबर में एन आपका लास्ट नंबर नहीं रहेगा। तो एन कैसे निकालेंगे सर, तो लास्ट एन का फार्मूला है x plus one by two, x बोले तो लास्ट डिजिट, तो forty nine plus one fifty, fifty by two पच्चीस। अच्छा एन की वैल्यू पच्चीस है, तो अब पच्चीस का स्क्वायर मेरे को आता है, पच्चीस का स्क्वायर होता है छह सौ पच्चीस। सर फाइव का स्क्वायर पच्चीस, टू में एक बढ़ाया तीन, तीन का टू इंटू थ्री सिक्स आ गया। सर ये सही है क्या, आप ऐड करके देखो ना, कैलसी है आपके पास, one plus three plus five ऐसे एडिशन करके देखो। मैंने अभी आपको छोटे लेवल का एग्जाम्पल बताया था, one plus three plus five plus seven plus nine, ये बताया था मैंने। तो one plus three four nine सोलह नौ पच्चीस, ये कितने नंबर है, एन की वैल्यू निकालेंगे x plus one by two, n की वैल्यू नाइन, तो nine plus one ten, ten by two five, तो फाइव का स्क्वायर पच्चीस। तो एन बोले तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ टर्म्स है। टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कैसे निकलेंगी, तो last digit plus one divide by two, last digit किसमें, ये फार्मूला सिर्फ ऑड के लिए, इवन के लिए अलग रहेगा। तो ऑड में टोटल नंबर ऑफ टर्म निकालने का फार्मूला है last value plus one divide by two. जैसे उसमें लास्ट वैल्यू फोर्टी नाइन थी, forty nine plus one fifty, fifty divide by two पच्चीस, तो पच्चीस का स्क्वायर छह सौ पच्चीस। ठीक है, अब ये आखिरी concept, sum of first n natural number. Natural number की शुरुआत वन से होती है, तो वन ऑड नंबर है, तो फिर मिनिमम इवन नंबर कौन आएगा, two, two plus four plus six plus eight plus ten plus two, ऐसे करके।
तो उसका फार्मूला है n into n plus one. जैसे ये n into n plus one by two था तो अपॉन का टू हटा दो, तो n into n plus one, तो n into n n square, n into one n, तो एन स्क्वायर प्लस एन भी बोल सकते हैं, n into n plus one भी बोल सकते हैं। जो आपको इजीली याद होता है आप वो याद कीजिए। जो आपको इजीली याद होता है दोस्तों वो आपको याद करना है, जो आपको इजीली याद होता है, ठीक है, यस। तो अभी आप छोटे लेवल का एग्जांपल लो, two four six eight ten, ठीक है। ए, अच्छा एन कैसे निकालेंगे यहाँ पे, तो एन निकालने का फार्मूला है एक्स बाई टू। एक्स बोले तो लास्ट डिजिट, लास्ट डिजिट कौन है, ten, ten by two is five, तो एन की वैल्यू फाइव हो गई। तो फाइव का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस प्लस पांच तीस, सही में तीस आएगा क्या सर? करो ना, two plus four six, six plus six बारह, बारह प्लस आठ बीस, बीस प्लस दस तीस। हाँ सर ये तो सही में तीस आ गया, आप तो बहुत अच्छे ट्रिक बताए, thank you. तो हम अच्छी ट्रिक ही बताते। तो यहाँ पे आपको ये ध्यान में रखना है कि जो एन है वो पहले तीन केस में वो लास्ट नंबर रहेगा, और सम ऑफ ऑड नंबर में और सम ऑफ इवन नंबर में एन बोले तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स। तो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कैसे निकालते हैं, last digit divide by two. Odd में निकालते थे x plus one by two, even में formula x by two, fifty eight by two, fifty eight by two is twenty nine, तो एन की वैल्यू ट्वेंटी नाइन। तो इसका फार्मूला है n into n plus one, तो फिफ्टी, ओ सॉरी ट्वेंटी नाइन और twenty nine plus one thirty, ठीक है। या फिर एन स्क्वायर प्लस एन भी लगा सकते, मतलब ट्वेंटी नाइन का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी नाइन, तो ये अच्छा है। तो ट्वेंटी नाइन इंटू दस दो सौ नब्बे, ट्वेंटी नाइन इंटू दस दो सौ नब्बे, दो सौ नब्बे प्लस दो सौ नब्बे प्लस दो सौ नब्बे, तो ट्वेंटी नाइन इंटू थ्री आपको आता होगा, थ्री नाइन जा सत्तावीस, थ्री टू जा सिक्स और दो एट, तो आठ सौ सत्तर, ठीक है। तो ट्वेंटी नाइन इंटू थर्टी करने का है, तो ये जीरो अपन कर लेंगे, तो ट्वेंटी नाइन इंटू थ्री होता है एटी सेवन, उसमें एक जीरो जोड़ देंगे, या फिर आप दो सौ नब्बे प्लस दो सौ नब्बे प्लस दो सौ नब्बे कर लीजिए, तो तीन सौ, तीन सौ, तीन सौ से नौ सौ, नौ सौ में तीस माइनस कीजिए तो आठ सौ सत्तर हो जाएगा। तो आप करके देख सकते हैं sum, two plus four plus six plus eight plus ten plus twelve plus, तो इस तरह जो है इसका फार्मूला है n into n plus one या n square plus n. N कैसे निकालेंगे, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स, तो इसमें total number of even terms कितनी है, twenty nine, two four six eight, ऐसे आप गिनेंगे तो ट्वेंटी नाइन टर्म्स है। कैसे निकाला, तो उसका फार्मूला है x by two, where x is the last term. Odd वाले के लिए फार्मूला है x plus one by two, even वाले के लिए फार्मूला है एक्स बाई टू, ठीक है। तो ये पांच प्रकार की सीरीज है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको बहुत काम आएंगी आगे भी, तो ये आपको देखने का है।
ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको सब बातें समझ में आई होंगी। नहीं समझी है तो कोई बात नहीं, आप वीडियो को पॉज कीजिए और डबल से एक बार चिंतन कीजिए या डबल से वीडियो देख लीजिए। अब हम एक दो और गणित सॉल्व करेंगे उसके लेवल के, ठीक है। Find the sum of, question दिया है two plus sixteen plus fifty four plus one twenty eight plus दो सौ पचास, ऐसे लेकर दो हजार तक। ये क्वेश्चन मैंने स्टेटस पे भी रखा था और 99% लोग सॉल्व नहीं कर पाए। 99 क्या 100% ही बोलो, एक भी स्टूडेंट आंसर नहीं भेज पाया। अपने साथ व्हाट्सएप पे सीओईपी के भी स्टूडेंट्स कनेक्ट होते हैं फ्रेंड, उनको तक के ये गणित नहीं जमे। तो ये बहुत ही जबरदस्त चैलेंजिंग गणित है, ठीक है। इसीलिए आरपीसीसी के वीडियो लेक्चर बहुत ही यूजफुल होते हैं, क्योंकि मैं शुरुआत एकदम इजी लो लेवल से करता हूँ। मैंने शुरुआत की कहाँ से, सम ऑफ नेचुरल नंबर से, सम ऑफ स्क्वायर, एकदम लो लो लेवल के एग्जाम्पल से, और खत्म ऐसे बाप लेवल के एग्जाम पे करता हूँ। अब फ्रेंड मेरे को समझ में नहीं आ रहा कि ये कौन सा नंबर है, इसको कौन सी सीरीज लगेंगी। सम ऑफ नेचुरल नंबर लगाओ, sum of square of natural number लगाओ, सम ऑफ क्यूब लगाओ, कि वो सम ऑफ इवन वाली नंबर, ऑड नंबर तो नहीं है, टू सिक्सटीन ये सब इवन नंबर दिख रहे। तो चार में से कौन सी सीरीज लगेंगी I don't know. Even number भी नहीं है क्योंकि इवन नंबर में टू के बाद फोर, फोर के बाद सिक्स ऐसा आता, तो ये भी नहीं है, और पहली भी सीरीज नहीं है। एक तो ये सम ऑफ स्क्वायर है या फिर एक सम ऑफ क्यूब है। तो इन टर्म्स को मैंने गौर से देखा, गौर से, गौर से, गौर से, तो सब में मेरे को two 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 दिख रहा है। देखिए फ्रेंड, ये लॉजिक दिमाग में बैठाना पड़ेगा। कभी कभी अपने को डायरेक्ट जसं दिसते तसं नसते म्हणून आम्ही फसते, तो अपने को जैसा दिखता वैसा नहीं रहता। तो अपन क्या करेंगे, टू को कॉमन निकालेंगे, तो टू को कॉमन निकाला तो इधर बचेगा वन, टू एट जा सिक्सटीन, फिर टू कॉमन निकाला तो ये सत्तावीस, sixty four into two one twenty eight, two common निकाला तो सिक्सटी फोर, फिर ये एक सौ पच्चीस, फिर ये टू कॉमन निकाला तो ये बच गया हजार। अब आपको पूरी पिक्चर क्लियर हो गई होंगी। हाँ, वन का क्यूब, टू का क्यूब एट, थ्री का क्यूब सत्तावीस, फोर का क्यूब चौसठ, फाइव का क्यूब एक सौ पच्चीस, ऐसे लेकर ये दस का क्यूब है। सर इसका फार्मूला मेरे को मालूम है, ये sir sum of cube of n natural number है, ये इसका फार्मूला मेरे को अभी आपने पढ़ा है सर, याद है, n into n plus one upon two उसका होल स्क्वायर होता, आपने अभी बताए थे। सम ऑफ नेचुरल नंबर का जो फार्मूला है वही फार्मूला है, बस उसको स्क्वायर चिपकाना, और यहाँ पे एन बोले तो ये लास्ट टर्म होती है, तो एन की वैल्यू दस होती है। अभी आपने पढ़ा है सर, मेरे को याद है, मेरे को सर ये, ये बातें अभी आपने बताई ना सर, ये मेरे को सब याद है। वेरी गुड। एन की वैल्यू दस रखा, दस प्लस एक ग्यारह, ये टू उसका स्क्वायर, टू वन जा, ये फाइव जा, Five into eleven fifty five. Sir fifty five का स्क्वायर आता मेरे को, आपने पहले वीडियो लेक्चर में सिखाया था सर, मैंने हर वीडियो लेक्चर अच्छे से देखिए सर। फाइव का स्क्वायर पच्चीस, और सर ये नंबर जो फाइव है उसको एक से बढ़ाया छः, तो फाइव इंटू सिक्स थर्टी, तो तीस पच्चीस। फिर इसको सर मेरे को दो से मल्टीप्लाई करना है, मतलब इसका डबल, तो पच्चीस का डबल पचास, तीस का डबल साठ, तो इसका आंसर आएगा साठ पचास। तो फ्रेंड यही लॉजिक नहीं समझता लोगों को कि टू कॉमन लेना है, बस यही वो देता। कभी आपको थ्री कॉमन निकालना पड़ेगा, कभी फोर, ऐसे कुछ भी दे सकता हूं। <coughs> तो ये चीज आपको आनी चाहिए फ्रेंड, ठीक है। फिर एक आधा इजी लेवल का प्रॉब्लम लेते हैं सर, बहुत बाप बाप गणित हो गए आज, दो तीन थोड़े से इजी गणित लो ताकि कॉन्फिडेंस मोटिवेशन आए, ठीक है। The sum of two number is पच्चीस and their difference is thirteen. वो बोल रहे हैं सर दो नंबर है, तो let X and Y be the two numbers. पहले डिटेल बता दूं, बाद में शॉर्टकट बता दूं। वो बोल रहा है कोई तो भी दो नंबर है, ते मला माहित नहीं, ते काहीतरी आहे, उनका सम मेरे को मालूम है पच्चीस और उनका डिफरेंस मालूम है थर्टीन, तो वो प्रोडक्ट पूछ रहा। तो मैं कंसीडर कर रहा कि let X and Y are the two numbers, इनका सम मेरे को मालूम है X plus Y equals to है पच्चीस और इसका डिफरेंस मेरे को मालूम है X minus Y is equal to thirteen. तो ये साइमल्टेनियस सॉल्व करते मेरे को आता है X plus X two X plus Y minus Y, इसका हैप्पी बर्थडे हो जाता। पच्चीस प्लस तेरह अड़तीस, तो एक्स की वैल्यू आ गई उन्नीस। एक्स की वैल्यू उन्नीस रखा तो पच्चीस में से उन्नीस गया तो वाई आ गया छह, उन्नीस प्लस छह ही पच्चीस होता। तो एक्स और वाई मिल गया, इसका प्रोडक्ट पूछा उसने, मतलब एक्स वाई की वैल्यू पूछा, तो उन्नीस इंटू छह कर दीजिए, तो छह इंटू बीस एक सौ बीस होता है, एक सौ बीस में से छह ग-, उड़ा दीजिए तो एक सौ चौदह आंसर आएगा, ठीक है। छह इंटू दस साठ, छह इंटू नौ चौपन, साठ प्लस चौपन एक सौ चौदह। इसका शॉर्टकट है लेकिन फार्मूला याद रखना पड़ेगा, sum square minus difference square upon four. मेरे को ये ट्रिक अच्छी लगती है लेकिन फार्मूला है, मेरा काम है बताना, नहीं तो फिर लोग बोलते हैं सर हे फार्मूला तुम्ही शिकवलं नाही, हे आर एस अग्रवाल बुकमध्ये दिलं होतं, तुम्ही ऐकलं नाही का, तुम्ही वाचलं नाही का। अरे नहीं भाई, हम बगैर फार्मूले के काम करते। तो इसका फार्मूला है product of two numbers is equal to sum square minus difference square upon four. तो ये फार्मूले से भी आप कर सकते हैं, product of, product of two numbers बोले तो X Y is equal to sum square X plus Y का स्क्वायर, फिर एक्स माइनस वाई का स्क्वायर अपॉन फोर। तो सम बोले तो 25 दिया है, 25 का स्क्वायर, डिफरेंस बोले तो 13 दिया है, 13 का स्क्वायर डिवाइड बाय 4, तो 25 का स्क्वायर 625, 13 का स्क्वायर 169 डिवाइड बाय 4। सॉल्व कीजिए, इसका आंसर 114 मिलेगा आपको। ये फार्मूला कैसे बना वो भी आप बना सकते हैं, X square plus two X Y plus Y square, X square minus two X Y, तो सॉल्व करेंगे तो ये एक्स वाई मिलेगा आपको, ठीक है ना। अरे समझे क्या, X square plus two X Y plus Y square, X square minus two X Y plus Y square और अपॉन फोर, तो X square minus X square cut गया, two X Y minus into minus plus, तो ये four X Y upon four, तो फोर फोर कट गया तो एक्स वाई आता, और ये वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर भी कट गया। तो अपन ने डायरेक्ट लगाया, आप चाहो तो ये फार्मूले से भी कर सकते। तो 625 में से 169 माइनस कीजिए, 625 में से 100 गया तो 525, और 50 गया तो 475, और 14 गया 475।